नमस्कार दोस्तों, मेरा नाम है vijay kumar giri और मैं आप लोगों का एक बार फिर से स्वागत करता हूं अपने YouTube channel जिसका नाम है suga classes for agriculture. दोस्तों आज हम पढ़ने वाले हैं एक कॉम्पिटिटिव बुक ऑफ एग्रीकल्चर जिसको निमरा सुंडा जी ने लिखा है। इसमें आज हम लोग पढ़ेंगे Entomology के बारे में। Entomology में आज हम क्या क्या पढ़ने वाले हैं, सबसे पहले पढ़ेंगे इंसेक्ट की जो टेक्सोनॉमी है, मतलब इंसेक्ट में जो साइंटिफिक नेम होता है या पौधों में जो साइंटिफिक नेम या Entomology में जो हम साइंटिफिक नेम पढ़ते हैं उसका क्या मतलब होता है, वो कैसे आया। इसके साथ साथ हम इसकी एक छोटी सी हिस्ट्री पढ़ेंगे Entomology की, कि इंडिया में Entomology की क्या हिस्ट्री है, किस तरीके से इंडिया में Entomology डेवलप हुई। और इसके साथ साथ हम आर्थ्रोपोडा जो है, जो इंसेक्ट का सबसे इम्पोर्टेंट एक तरीके का फाइलम होता है, इसके बारे में डिटेल में पढ़ेंगे कि इस फाइलम को जो आर्थ्रोपोडा है इसको कितने पार्ट्स में डिवाइड किया गया है। और फिर धीरे धीरे हम डिटेल में समझते चलेंगे, पढ़ते चलेंगे कि इस फाइलम में कितने ऑर्डर हैं और इन ऑर्डर में से फिर कौन कौन सी फैमिली है, कौन कौन से क्लास है, ये सब चीज़ें बिल्कुल डिटेल में समझते चलेंगे। मैं आप लोगों से एक बात के लिए माफ़ी चाहूँगा कि मैं रोज़ वीडियो नहीं बना पाता। वीडियो ना बनाने का कारण एक है क्योंकि मैं जॉब करता हूँ। कई बार ऐसा होता है कि मैं जॉब में ज़्यादा बिजी हो जाता हूँ, इसी वजह से मैं पढ़ाने के लिए जो पी पी टी बनाना होता है, आप समझते होंगे कि पी पी टी बनाना एक बहुत ही कठिन काम होता है, बहुत ज़्यादा टाइम कंज्यूमिंग काम होता है। तो अभी तक मैं क्या करता था कि मैं पी पी टी खुद ही बनाता था और इसके साथ साथ मैं पढ़ाता भी था। तो कई बार इतना टाइम मेरे पास नहीं होता था कि मैं रोज़ वीडियो बना पाऊँ। इसीलिए अभी मैंने एक काम किया है कि मैंने एक पी पी टी बनाने के लिए अपना एक तरीके से स्टाफ लगाया है। वो पी पी टी बना के मुझे देते रहेंगे और मैं आप लोगों को पढ़ाता रहूँगा, तो जिससे मेरा काम दोनों तरीके से होता रहेगा। बस आप लोगों से एक छोटा सा रिक्वेस्ट है, क्योंकि अभी तक तो मैं केवल अकेले ही पढ़ाता था, मुझे कोई दिक्कत नहीं थी, मैं आप लोगों को फ्री ऑफ कॉस्ट पढ़ा रहा था। लेकिन अब मैं आप लोगों से एक छोटा सा मदद चाहूँगा, एक छोटी सी हेल्प चाहूँगा। वो आपकी हेल्प ये है कि आप मेरी टीम को सपोर्ट करिए। आगे मैं वीडियो में आपको एक क्यू आर कोड दूंगा, वहाँ से आप मुझे सपोर्ट कर सकते हैं, जिससे कि आपकी जो ये वीडियो है उसमें क्वालिटी बढ़े और जो ये पी पी टी जो बनता है या और भी जो चीज़ें होती हैं पढ़ाने के अलावा, उनको बहुत अच्छे तरीके से इन्हांस किया जाए, जिससे आप लोगों की जो एक क्वालिटी स्टडी है वो मिल पाए। तो चलिए स्टार्ट करते हैं बिना किसी देर किए। सबसे पहले हम पढ़ लेते हैं एक ब्रीफ हिस्ट्री, Entomology की एक ब्रीफ हिस्ट्री पढ़ते हैं। तो उसमें सबसे पहले हम पढ़ते हैं कैरोलस लीनियस, एक साइंटिस्ट थे, उन्होंने क्या किया था, Carolus Linnaeus gave binomial method of nomenclature in tenth edition of his historical book Systema Naturae in seventeen fifty eight, hence he called as father of taxonomy. Taxonomy का मतलब होता है नामकरण।
तो बात है सत्रह सौ अट्ठावन की। उस समय एक वैज्ञानिक हुए, वैज्ञानिक का नाम था कैरोलस लीनियस। उन्होंने अपनी एक बुक लिखी सिस्टेमा नेचुरी। तो उसका जब दसवां एडिशन आ रहा था, जैसे कोई बुक जब पब्लिश होती है तो साल दर साल चलते चलते बीच बीच में उसमें एडिशन होते रहते हैं, उसमें थोड़ा सा चेंज होता रहता है और अलग अलग एडिशन पब्लिश होते रहते हैं। तो इसका जब दसवां एडिशन पब्लिश हो रहा था सिस्टेमा नेचुरी बुक का, तो उसमें ये बायोनॉमियल नॉमिनिक्लेचर वाला जो मेथड है, साइंटिफिक नेम वाला, ये सिस्टम दिया गया था। इसी वजह से उनको फादर ऑफ टेक्सोनॉमी भी कहते हैं। इसके बाद अगर हम बात करें, अरिस्टोटल ने तीन सौ चौरासी से तीन सौ बाईस बीसी बोले तो बिफोर क्राइस्ट, इसके आसपास में उन्होंने जो अपना ये बायोलॉजी होता है इसको अध्ययन किया और इसके साथ साथ जो जूलॉजी होता है उसका अध्ययन किया। इसी वजह से इनको क्या कहते हैं, अरिस्टोटल को, इनको कहते हैं फादर ऑफ बायोलॉजिकल क्लासिफिकेशन। इसके बाद अगर हम बात करें, एल डी निसेवली एक थे, उनको भारत में सबसे पहले अपॉइंट किया गया as a entomologist by government of India in nineteen zero one. उन्नीस सौ एक में सबसे पहली बार भारत में भारत की सरकार के द्वारा, उस समय अंग्रेज़ों का शासन हुआ करता था, तो अंग्रेज़ों के शासन में जो गवर्नमेंट थी उसके द्वारा सबसे पहले एक एंटोमोलॉजिस्ट नियुक्त किए गए। इनका काम था कि एंटोमोलॉजी पर रिसर्च करें और उसको किस तरीके से एग्रीकल्चर के फील्ड में हम यूज कर पाएँ। नाम था उनका एल डी निसेबली। आगे हम बात करते हैं H M Lefroy was appointed as second entomologist. H M Lefroy जो थे वो उन्नीस सौ तीन में सेकंड एंटोमोलॉजिस्ट अपॉइंट किए गए थे। Hem Singh Pruthi was the founder of Entomological Society of India in nineteen thirty eight. Nineteen thirty eight में हेम सिंह पृथ्वी जी एक थे, उन्होंने एक एंटोमोलॉजिकल सोसाइटी बनाई। ये इस तरीके की ऐसी सोसाइटी थी जहां पर एंटोमोलॉजी का अध्ययन करने वाले और एंटोमोलॉजी के एंटोमोलॉजी पर रिसर्च करने वाले जो कुछ भी वैज्ञानिक लोग हुआ करते थे वो सभी एक सोसाइटी में आके काम करें। बोले तो ऐसा समझो कि एक कोलेब्रेशन करने के लिए कायदे से सब कोलेबरेट कर पाएँ, इस वजह से एक तरीके की ये सोसाइटी बनाई गई हेम सिंह पृथ्वी जी के द्वारा। इसके बाद अगर हम बात करें, first legal law in India was enacted. बात समझना, इंडिया में सबसे पहले लीगल लॉ जो आया एंटोमोलॉजी के प्रति, ऐसा समझना कि कोई भी जीव होता है उसको प्रोटेक्ट करना गवर्नमेंट की रिस्पॉन्सिबिलिटी होती है। तो चूंकि एंटोमोलॉजी में जो भी इंसेक्ट हम पढ़ते हैं वो भी एक तरीके के जीव होते हैं, तो उनको भी प्रोटेक्ट करने के लिए, उस पर भी उसको भी रेगुलेट करने के लिए एक तरीके का लीगल लॉ लाया गया नाइनटीन फोर्टी में। किसके द्वारा? डिस्ट्रक्टिव। और इस जो लॉ आया था, ये जो एक्ट आया था, उस एक्ट का क्या नाम था?
Destructive insect pest act, बोले तो D I P A, DIPA नाम से एक एक्ट आया था, ये उन्नीस सौ चौदह के आसपास में आया था। इसके बाद बात करते हैं the first quarantine institute was established as D P P Q S, बोले तो Directorate of Plant Protection Quarantine and Storage in Faridabad Haryana in nineteen forty six. बात समझना ध्यान से, क्या कह रहा है, बात ऐसे समझना जैसे मान लो कि कोई एक ग्रेन है, ठीक, मान लो गेहूं है, एग्जाम्पल ले लेते हैं गेहूं है। अब गेहूं हमने क्या किया, विदेश से मंगाया, किसी दूसरी कंट्री से आयात किया। अब हो सकता है कि वो जो गेहूं आ रहा है भारत में कंज्यूम करने के लिए, उस गेहूं में कोई वायरस हो, कोई फंगस हो, कोई इंसेक्ट हो, कोई स्टोरेज इंसेक्ट हो, कुछ भी हो सकता है। वो चीज़ें इंडिया में आ जाएं और इंडिया में आके फैल जाएं, या फिर ऐसा समझो कि इंडिया के किसी एक प्रांत में ग्रो करी जाने वाली कोई एक फसल है, उस फसल में कोई एक इंसेक्ट प्रभावी हो गया। अब उस एरिया में उस इंसेक्ट को किस तरीके से क्वारंटाइन कर दिया जाए, जैसे हम कोरोना के समय में क्वारंटाइन हमने सुना होगा, इस तरीके से क्वारंटाइन कर दिया जाए कि जिससे वो जो इंसेक्ट है वो उस पर्टिकुलर एरिया से निकल कर किसी दूसरे क्षेत्र में ना जा पाए। इसके लिए बनाया गया था ये, इसको क्या कहते हैं, Directorate of Plant Protection Quarantine and Storage. इसमें क्या किया जाता है कि इंसेक्ट को फैलने से रोका जाता है, क्वारंटाइन करके उसको रख दिया जाता है। जैसे बात समझ लो, गेहूं आया, उसमें हमको पता चला कि कोई बहुत ऐसा डिस्ट्रक्टिव इंसेक्ट है जो इंडिया में अभी तक नहीं पाया गया है, अगर आ गया वो मार्केट में चला गया तो वो फैलने की उसकी संभावना, इस वजह से इसको क्या करेंगे, सबसे पहले प्रोटेक्ट करने के लिए उसको क्वारंटाइन करके स्टोर करके रख देंगे, फिर बाद में उसको ट्रीट करेंगे, इंसेक्ट को किसी तरीके से डिस्ट्रॉय करेंगे, उसके बाद तब मार्केट में रिलीज करेंगे। इस तरीके का काम होता है नाइनटीन फोर्टी सिक्स में, जो कि फरीदाबाद में बनाया गया था D P P Q S का। आगे बात करते हैं Insecticide Act enacted by Government of India in nineteen sixty eight and it comes into force from first January nineteen seventy one. Insecticide Act, बात समझना, कोई भी इंसेक्टिसाइड होता है वो इंसेक्ट को मारने के लिए यूज करा जाता है या इंसेक्ट को कंट्रोल करने के लिए यूज किया जाता है। अब कोई भी इंसेक्टिसाइड कितना ज़्यादा हार्मफुल है किसी इंसेक्ट के लिए और वो कितना ज़्यादा हार्मफुल है किसी ह्यूमन बीइंग के लिए, इसी चीज़ को रेगुलेट करने के लिए एक एक्ट लाया गया, कि जिससे जो इंसेक्टिसाइड यूज हो रहा है उससे इंसेक्ट का प्रॉपर मैनेजमेंट भी हो जाए और जो food grain human being consume कर रहे हैं उनको उस इंसेक्टिसाइड के द्वारा कोई एडवर्स इफेक्ट भी ना पड़े। कहने का मतलब समझ रहे हो, ऐसा नहीं है कि हमने मान लो कोई एक दवा है, कोई एक दवा मैंने अपनी फसल पर डाल दिया कि ये फला वाला जो इंसेक्ट है वो मर जाए, ठीक, तो वो तो इंसेक्ट मर गया, हमारी फसल सुरक्षित हो गई। लेकिन बाद में जब हमने उसको खाया, उस फसल को खाया, तो हमको क्या हो गया, वो जो दवा हमने डाली थी उसका असर हमारे बॉडी पर होने लगा। इन सभी चीज़ों को कंट्रोल करने के लिए इंसेक्ट एक्ट लाया गया जो कि नाइनटीन सिक्सटी एट में बना था और इसको लागू किया गया एक जनवरी उन्नीस सौ इकहत्तर से। The totally parasitic insect order, insect का एक ऑर्डर है जिसका नाम है स्ट्रेप्सिप्टेरा। ये स्ट्रेप्सिप्टेरा जो है, इस इंसेक्ट ऑर्डर में जितने भी इंसेक्ट आते हैं वो सभी पैरासिटिक होते हैं, टोटली पैरासिटिक होते हैं। पैरासाइट समझते हो, मतलब खून चूसने वाले, परजीवी जिनको हम कहते हैं। But parasitoids that are mainly utilized as a crop pest management is belong to the order of Hymenoptera. अब बात समझना, ये जो अब स्ट्रेप्सिप्टेरा बताया मैंने, ये ऑर्डर तो पैरासिटॉइड होते, मतलब पैरासाइट्स होते हैं। ये सभी इंसेक्ट जितने होते हैं इसके अंदर, ये टोटल के टोटल इंसेक्ट कैसे होते हैं, परजीवी होते हैं। इसके बाद अगला एक टर्म आता है पैरासिटॉइड्स, जो क्या करते हैं, किसी इंसेक्ट के अंडे को डैमेज करते हैं। ठीक, उसकी पूरी लाइफ साइकिल में कोई एक स्थान होता है, एग, लार्वा, प्यूपा, एडल्ट, कोई एक स्टेज होती है जहां पर वो डैमेज कर देते हैं और इंसेक्ट की लाइफ साइकिल पूरी नहीं हो पाती। एक इंसेक्ट दूसरे इंसेक्ट को खाता है, तो जो इंसेक्ट खा रहा है उसी को बोलते हैं क्या, पैरासिटॉइड्स। अलग अलग टर्म होते हैं, आगे बहुत डिटेल में बताएंगे, अभी मोटा मोटा आप समझ लीजिए कि पैरासिटॉइड्स यही होता है। अब बात समझना, पैरासिटॉइड्स में एक ऑर्डर होता है जिसका नाम होता है हाइमेनोप्टेरा। ये हाइमेनोप्टेरा जब हम आगे आप पढ़ेंगे इंटीग्रेटेड पेस्ट मैनेजमेंट, बोले तो एक पेस्ट को कंट्रोल करने के लिए किसी दूसरे पेस्ट का उपयोग करना। जैसे मान लो कि कोई एक इंसेक्ट है हमारी फसलों को खा रहा है, तो हम अपने खेत में कोई एक ऐसा इंसेक्ट छोड़ देंगे जो उस इंसेक्ट को खा जाएगा जो हमारी फसलों को बर्बाद कर रहा है। मतलब एक इंसेक्ट दूसरे इंसेक्ट को खा जाएगा, हमारी फसल सुरक्षित हो जाएगी। इसको कहते हैं I P M, बोले तो इंटीग्रेटेड पेस्ट मैनेजमेंट। इस ऑर्डर में सबसे ज़्यादा जो यूज होने वाला ऑर्डर है, मतलब इस क्रम में इंटीग्रेटेड पेस्ट मैनेजमेंट में यूज होने वाला जो सबसे बड़ा ऑर्डर है वो हाइमेनोप्टेरा। सबसे शुद्ध भाषा में अगर हम समझें तो हाइमेनोप्टेरा ऑर्डर के जो इंसेक्ट होते हैं ये ज़्यादातर पैरासिटॉइड के तरीके से यूज किए जाते हैं इंटीग्रेटेड पेस्ट मैनेजमेंट में। मतलब जो हमारी फसलों को नुकसान करने वाले जो कीड़े मकोड़े होते हैं हाइमेनोप्टेरा ऑर्डर के इंसेक्ट उन कीड़े मकोड़ों को खा जाते हैं। इसके बाद जो अपना ऑर्डर है वो है डिप्थेरा। डिप्थेरा ऑर्डर का जो कुछ इंसेक्ट होते हैं उनको भी as a I P M use किया जाता है, एज ए पैरासिटॉइड्स यूज करा जाता है। आगे हम बात करते हैं the smallest insect order. जितने भी इंसेक्ट ऑर्डर हम पढ़ेंगे इस फाइलम में, आर्थोपोडा आर्थ्रोपोडा में, उसमें जो सबसे छोटा ऑर्डर होता है वो आपका होता है जूरोप्टेरा। ठीक, जूरोप्टेरा जो होता है ये सबसे छोटा ऑर्डर होता है। इसके बाद अगर हम बात करें हाईली इवॉल्व, मतलब बहुत ही ज़्यादा इवॉल्व हो गया है, जो बहुत ही ज़्यादा विकसित हो गया है, कौन सा ऑर्डर है इंसेक्ट के अंदर, ऐसा कौन सा आर्थ्रोपोडा के अंदर ऑर्डर है जो कि बहुत ही ज़्यादा इवॉल्व हो गया है, तो उसका नाम है हाइमेनोप्टेरा। हाइमेनोप्टेरा यही I P M वाला, ये हाइमेनोप्टेरा बहुत ही ज़्यादा इवॉल्व है, मतलब इसमें बहुत ढेर सारे ब्रांचेज हैं, बहुत ढेर सारे इसमें फिर क्लासेस हैं, ऑर्डर क्लास, फिर फैमिली और ढेर सारी फिर सब फैमिली और फिर ढेर सारे इंसेक्ट इसके अंदर आते हैं। इसी वजह से इसको हाईली इवॉल्व बोलते हैं। आगे हम बात करते हैं फाइलम आर्थ्रोपोडा। अपना जो ये फाइलम है आर्थ्रोपोडा, आर्थ्रोपोडा जो शब्द है वो एक तरीके का ग्रीक वर्ड होता है जिसका मतलब होता है सिगमेंटेड लेग। बोले तो सिगमेंटेड मतलब टुकड़े में बटा हुआ पैर। उसके पैर ऐसे होते हैं कि खंड रहित, मतलब खंड युक्त पैर। इनका जो पैर होता है वो खंड खंड में बटा होता है, मतलब टुकड़ों में बटा होता है। यही होता है आर्थ्रोपोडा का मतलब। आर्थ्रोपोडा जो होता है इसके अंदर छः क्लासेस होती हैं। ये छः क्लासेस कौन कौन सी होती हैं? आर्थ्रोपोडा फाइलम है, फाइलम के नीचे अपना क्लास आता है, क्लास के बाद अपना ऑर्डर आता है और ऑर्डर के बाद फैमिली आता है। ठीक, तो अपना ये जो क्लास है फाइलम, अपना जो ये फाइलम है आर्थ्रोपोडा, इसमें छः क्लास हम पढ़ने वाले हैं और छः में से केवल दो ही पढ़ेंगे आगे चल के। अभी तो थोड़ा सा समझ लेते हैं कि छः क्लास हैं कौन कौन सा। तो सबसे पहला जो क्लास है वो है ओनिक्लोफोरा। ये क्या आता है? पेरीपिक्टस जो होते हैं, पेरीपिक्टस इस तरीके से देखने में होते हैं। ये किसके अंदर आते हैं? ओनिक्लोफोरा जो क्लास होता है उसके अंतर्गत आते हैं। फिर उसके बाद है क्रस्टेसिया। क्रस्टेसिया में क्रप्स और पॉन आते हैं, मतलब झींगा और केकड़ा जो होता है ये क्रस्टेसिया में आते हैं। फिर अपना है डिप्लोपोडा। डिप्लोपोडा के अंदर अपने क्या आते हैं? मिलीपिड्स आते हैं। मिलीपिड्स इस तरीके से देखने में लगते हैं। हमारे गांव में इसको देहाती भाषा में इसको क्या कहते हैं? ग्वालिन कहते हैं, या फिर चौगड़िया शायद ऐसा समथिंग कुछ कहते हैं। इसमें ढेर सारे पैर होते हैं। एक कहावत भी कही जाती है हमारे गांव में कि दो सौ गोड़ ग्वालिन के दो ठो टूटे रहे तो कौन दिक्कत है। कहने का मतलब ये है कि दो सौ पैर, इसके ढेर सारे पैर होते हैं, तो दो चार अगर टूटा भी रहे तो कोई दिक्कत नहीं होगी, ये तब भी अपना लोकोमोशन कर ले जाएगा।
तो मिलीपीड्स जो होते हैं ये डिप्लोपोडा के अंतर्गत आते हैं। उसके बाद अपना है क्लास, अगला क्लास जो है वो चिलोपोडा है। चिलोपोडा में अपना आता है सेंटीपीड्स, जिसको हम कनखजूरा बोलते हैं, या फिर इसको एक नाम से और जानते हैं, उसका नाम तो हमें इस समय के नाम नहीं याद आ रहा है, गोजर, देहाती भाषा में इसको गोजर कहते हैं और कनखजूरा भी इसको कहा जाता है। सेंटीपीड्स होते हैं जो कि चिलोपोडा ऑर्डर के अंतर्गत आते हैं। फिर आगे है एरेक्निडा। एरेक्निडा में टिक्स, माइट और स्पाइडर, बोले तो मकड़ी जो हैं, माइट्स जो होती हैं और टिक्स, ये सभी चीज़ें इसके अंतर्गत आती हैं। आपने देखा होगा मकड़ी तो आप लोगों ने देखा होगा, माइट और टिक्स आप ऐसे समझ लीजिए, कुत्तों के कान में जो देसी कुत्ते होते हैं, मतलब हमारा जो कुत्ते होते हैं उनके कान में अगर आपको कभी दिखे तो उनके कान में ऐसे लगता है कि जैसे कोई एक चीज़ चिपका हुआ है। अगर आप ध्यान से देखेंगे कुत्ते का कान तो कभी कभी ये चीज़ जो होता है ये चिपका रहता है उसके कान में, कई बार एक दो रहते हैं, कई बार ढेर सारे गुच्छा बना के रहते हैं। ये कुत्ते के कान से खून चूसते रहते हैं और लटके रहते हैं, मोटे मोटे हो जाते हैं। ये माइट्स और टिक्स होते हैं, ठीक। कुत्तों में पाए जाते हैं, जानवरों में पाए जाते हैं, गाय भैंस में पाए जाते हैं, ये सब जगह पर ये देखने को मिलते हैं। फिर अगला है हेक्सोपोडा, जिसका सबसे बड़ा ऑर्डर है, ये सबसे बड़ा क्लास है। इसी हेक्सापोडा को हम इंसेक्टा बोलते हैं, ठीक। हेक्सापोडो का ही इंसेक्टा बोला जाता है और इसी से इंसेक्ट फिर बने होते हैं। इसमें जितने भी होते हैं ये सभी एग्रीकल्चरल इम्पोर्टेंट के होते हैं। एग्रीकल्चरल इम्पोर्टेंस के मतलब या तो एग्रीकल्चर में अच्छा योगदान देंगे या तो बेकार योगदान देंगे। ये हेक्सापोडा जो ऑर्डर है, बोल हेक्सापोडा जो क्लास है, हेक्सापोडा क्लास का मतलब इंसेक्टा, ये एक क्लास होता है। तो ये छः क्लास हैं। इन छः क्लास में हम केवल एग्रीकल्चर पॉइंट ऑफ व्यू से केवल दो क्लास पढ़ने वाले हैं। एक तो हम पढ़ेंगे एरेक्निडा और दूसरा पढ़ेंगे हेक्सापोडा। बाकी ये ऊपर वाले जो चार हैं, मिलीपीड्स, सेंटीपीड्स, क्रैब्स, पॉन और पेरिपिक्टस, ये एग्रीकल्चर पॉइंट ऑफ व्यू से बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट नहीं है, तो इन चारों को हम नहीं पढ़ेंगे, केवल हम इन्हीं दोनों को पढ़ेंगे जो नीचे आपका एरेक्निडा है और हेक्सापोडा है। इसके बाद अब हम पढ़ना स्टार्ट करते हैं जो हमारा पहला क्लास है एरेक्निडा। दोनों में से पहला क्लास एरेक्निडा। एरेक्निडा की अगर हम बात करें तो head and thorax are fuse. बात समझना, इंसेक्ट की जो बॉडी होती है वो तीन पार्ट्स में डिवाइड होती है, हेड, थोरेक्स और एब्डोमेन। हेड बोले तो मुंह वाला बिल्कुल आगे वाला पार्ट, थोरेक्स मतलब बिल्कुल बीच वाला पार्ट जहां पर पंख और पैर जुड़े हुए होते हैं, और एब्डोमेन जो सबसे पीछे वाला पार्ट होता है जहां पर खाना पच रहा होता है इंसेक्ट का, ठीक। तो हेड, थोरेक्स और एब्डोमेन होते हैं। अब एरेक्निडा जो क्लास होती है इसके अंतर्गत जो इंसेक्ट पाए जाते हैं इनमें क्या होता है कि इनका हेड और थोरेक्स बोले तो आगे वाला मुंह और जो बीच में होता है ये दोनों एक ही में फ्यूज़ होता है। अगर आप अगर ध्यान से देखेंगे तो आप इसमें ये तो यहाँ से लेके यहाँ से लेके ये पूरा नीचे ये तो एब्डोमेन दिख रहा है, आपको मुंह, इसका जो माउथ है और थोरेक्स है, ये बिच्छू है तो इसका माउथ और इसका जो हेड और थोरेक्स है वो दोनों एक ही में जुड़ा हुआ है। यहाँ पर भी अगर आप देखेंगे तो आपको केवल दो ही पार्ट्स देखने को मिलेगा, एक तो ये और ये एक दूसरा ये। तो ये तो एब्डोमिन हो गया और ये दूसरा हेड और थोरेक्स एक ही में जुड़ा हुआ हो। इसके बाद अगर हम टिक्स में देखते हैं तो टिक्स में ये हेड और थोरेक्स हो गया और ये नीचे जो ये लटका हुआ है ये अपना एब्डोमिन हो गया। तो इसका सबसे जो सबसे सिंपल होता है आइडेंटिफिकेशन के लिए वो ये होता है कि एरेक्निडा जो क्लास के इंसेक्ट्स होते हैं उनमें हेड और थोरेक्स क्या होते हैं, दोनों आपस में फ्यूज़ होते हैं, जिनको हम क्या कहते हैं, सिफेलोथोरेक्स बोलते हैं। क्या बोलते हैं, दोनों मिल जाता है तो इसको क्या बोलते हैं, हेड और थोरेक्स जब मिल जाते हैं तो इनको कंबाइंड रूप से क्या कहते हैं, सिफेलोथोरेक्स इनको बोला जाता है। आगे बात करते हैं four pair of walking leg. बात समझना, इंसेक्ट में जो इंसेक्टा होता है उसमें तो मैंने बताया जैसे तीन पैर होते हैं, वो दूसरा क्लास है इंसेक्टा या फिर हेक्सापोडा। इसमें हम बात करें, देखो बीच बीच में मैं इंसेक्ट बोल दे रहा हूँ तो इंसेक्ट आप एक जनरल सेंस में लीजिएगा, इंसेक्टा जो ये क्लास है उस सेंस में नहीं लीजिएगा। बात समझना, इसमें जो ये क्लास होता है अरेक्निडा, इसके अंदर जो इंसेक्ट पाए जाते हैं उनमें क्या होता है, चार पैर होते हैं, मतलब चार जोड़ी पैर होते हैं। आप अगर ध्यान से देखेंगे तो इसमें भी चार जोड़ी पैर है, ये और ये चारों, इधर भी चार, इधर भी चार, इसमें भी चार और इसमें भी चार, मतलब चार जोड़ी पैर होते हैं। टोटल आठ पैर इनके अंदर होते हैं। Present and leg are unsegmented. ध्यान से अगर आप देखेंगे तो इनका जो पैर होता है वो अनसेगमेंटेड होता है, सेगमेंटेड नहीं होता है। ठीक, देखने में बाहर से लगता है सेगमेंटेड, लेकिन अगर आप अंदर से देखेंगे तो वो अनसेगमेंटेड होता है, एक ही में सब पूरा जुड़ा रहता है। इनमें एंटीनी नहीं होती, जैसे माइट्स, चिक्ट, स्पाइडर, स्कॉर्पियन, ये सब जितने चीज़ें होती हैं इनमें आपको एंटीना नहीं देखने को मिलेगा, बोले तो सूंड देखने को नहीं मिलेगा। Mites belong to the order Arachnia. अब इसमें एक ऑर्डर होता है एरेकिना ऑर्डर जो होता है, इसी के अंतर्गत आपका जो माइट्स होता है वो बिलोंग करता है। ठीक, मैंने बताया फाइलम, फाइलम के बाद क्लास, क्लास के बाद ऑर्डर, ऑर्डर के बाद फैमिली। तो ऑर्डर में क्या आता है, एरेकिना। एरेकिना ऑर्डर के अंतर्गत क्या आता है, आपका माइट्स देखने को मिलता है। अब इस ऑर्डर की बात करें एरेकिना ऑर्डर की, जिसमें माइट आता है, माइट और टिक्स आते हैं, इसकी अगर हम बात करें, it has many families of phytophagous and predatory mites. कुछ फाइटोफैगस हैं जो प्लांट बेस होते हैं, मतलब प्लांट पे अपना जीवन बिताते हैं, प्लांट को खाते पीते रहते हैं, और कुछ हैं प्रीडेटर होते हैं, मतलब प्रीडेटर होते हैं। ठीक, माइट्स।
Have piercing and sucking type of mouth parts. ये जो माइट होते हैं इनके अंदर पियर्सिंग और सकिंग टाइप के माउथ पार्ट्स होते हैं। पियर्सिंग और सकिंग टाइप का माउथ पार्ट कहने का मतलब ये चुभाते हैं और चूसते हैं। जैसे कि आपका मच्छर में होता है, तो मच्छर में जिस तरीके का माउथ पार्ट पाया जाता है पियर्सिंग और सकिंग टाइप का, उसी तरीके का माउथ पार्ट इसमें भी पाया जाता है पियर्सिंग और सकिंग टाइप का। Most of mouth most of mites feed on lower surface of leaves. Some important family of mites are, ये कुछ फैमिली होती है इनकी जो आगे हम लोग पढ़ेंगे। कौन कौन सी फैमिली होती है? सबसे पहले होती है टेट्रानेक्टिडी। ये टेट्रानेक्टिडी जो फैमिली है ये कैसी होती है? It is well known as phytophagous mites. ये फाइटोफैगस माइट फैमिली होती है, बोले तो ये प्लांट पर अपना जीवन बिताते हैं, इनका और जीव से मतलब नहीं होता है, मतलब जूलॉजी से कोई मतलब नहीं होता, ज़्यादातर ये बॉटनी पर ही डिपेंड करते हैं। They have four pair of leg, इनके चार पैर होते हैं, जैसा कि अभी मैंने बताया कि एरेक्निडा जो होते हैं क्लास के सबके अंदर चार ही पैर होते हैं। इसमें आता क्या क्या है? रेड स्पाइडर माइट आता है और वेजिटेबल माइट्स आता है। ये रेड स्पाइडर माइट होता है, ये आपका कद्दू में देखने को मिलता है, और अपना ये है वेजिटेबल माइट्स, ये भी आपको देखने को मिलता है। बहुत छोटा सा होता है ये माइट, ये तो थोड़ा सा बड़ा होता है, ये नंगी आंखों से दिख जाता है, ये बहुत ध्यान से देखने पर दिखता है। रेड स्पाइडर माइट का अगर हम साइंटिफिक नेम की बात करें तो इसका जो साइंटिफिक नेम होता है टेट्रानेक्टस यूटेसी। अगला जो है वेजिटेबल माइट्स, ये होता है टेट्रानेक्टस कुकुरबिटेई, ये कुकुरबिट्स में ज़्यादातर देखने को मिलता है। अगली जो फैमिली अपनी है एरेक्निडा में, ओ सॉरी एरेक्निडा का जो ऑर्डर होता है उसमें जो अपनी अगली फैमिली है एरेकिना जो ऑर्डर है, इसमें जो अपनी अगली फैमिली है वो है एरियोफिडी। एरियोफिडी क्या होता है? आपने नाम सुना होगा एरियोफिड माइट्स। अगर आपने मुझसे इंस्टेंट इंस्टेंट हॉर्टिकल्चर पढ़ा होगा या आपने जो अभी स्टार्टिंग में मैं पढ़ाता हुआ हॉर्टिकल्चर पढ़ाता हुआ आ रहा हूँ तो आपने एरियोफिड माइट का नाम ज़रूर सुना होगा। एरियोफिड माइट इसी फैमिली के अंतर्गत आता है, एरियोफिडी फैमिली के अंदर। ये बहुत ही ज़्यादा स्मॉल होता है, ओनली विजिबल यूजिंग माइक्रोस्कोप। ये इतना छोटा होता है कि अगर माइक्रोस्कोप से देखोगे तभी देखने को मिलेगा, नहीं तो देखे ही नहीं पाओगे। The mite are worm like and have only two pair of leg. इनमें बस एक ही खास बात होती है, इनमें केवल और केवल चार पैर होते हैं। बोले तो दो पैर इस साइड, दो पैर उस साइड, दो ही पैर होते हैं। आप अगर ध्यान से आप देखेंगे तो आपको देखने को मिलेगा केवल दो पैर इधर दिख रहे हैं और दो ही पैर इसके अपोजिट साइड में, बोले तो चार पैर होते हैं, दो जोड़ी पैर इसके अंदर पाए जाते हैं।
Some are act as vector of viral disease, कुछ वायरल डिजीज़ के वेक्टर के रूप में काम करते हैं, मतलब वायरल डिजीज़ को एक जगह से दूसरे जगह पर पहुंचाने का काम करते हैं। जैसे स्टेरिलिटी मोज़ेक ऑफ अरहर, अरहर में जो मोज़ेक लगता है, ये एक वायरल वायरल डिजीज़ होती है, अरहर का जो ये डिजीज़ लगती है, ये किसकी वजह से फैलता है? एरियोफिड माइट की वजह से। मैंने जब अरहर पढ़ाया था तो मैंने बताया था कि ये एक वायरल डिजीज़ होती है जो कि एरियोफिड माइट की वजह से फैलता है, तो ये आपका एरियोफिड माइट होता है। ठीक, आगे बात करते हैं, ये जो एरियोफिड माइट होता है इसका अगर हम साइंटिफिक नेम की बात करें तो इसका होता है अकेरिया कजानी। कजानस कजान अरहर का बॉटेनिकल नेम होता है और उसी में ये लगता है एरियोफिड माइट, तो अकेरिया कजानी इसका साइंटिफिक नेम होता है एरियोफिड माइट का। इसके बाद interaction of the interaction of the mite Acariya mangiferae with fungus Fusarium mangiferae is cause causal agent of mango malformation. बात समझना, मैंगो जब मैंने आपको पढ़ाया था बहुत डिटेल में मैंने पढ़ाया था, दो बार पढ़ाया है। एक बार मैंने ये जो सीरीज चल रही है एक कॉम्पिटिटिव बुक ऑफ एग्रीकल्चर की, इसमें भी पढ़ाया है जब हार्टिकल्चर में पढ़ा रहा था, और जो मैंने इंस्टेंट हार्टिकल्चर पढ़ाया है उसमें भी मैंने पढ़ाया था। तब मैंने बताया था कि जो मैंगो मालफॉर्मेशन होता है वो दो तरीके का होता है, एक तो होता है वेजिटेटिव मैंगो मालफॉर्मेशन और एक होता है रिप्रोडक्टिव या फ्लावर फ्लोरल मैंगो मालफॉर्मेशन। ठीक, ये दो तरीके का मैंगो मालफॉर्मेशन होता है। ये अपना वेजिटेटिव है और ये दूसरा है। अब बात समझना, ये जो मैंगो मालफॉर्मेशन होता है ये दो चीज़ों से फैलता है। सबसे पहला एक फंगस होता है जिसका नाम है फ्यूजेरियम मैंजीफेरी, और दूसरा ये माइट होता है जिसको कहते हैं एकेरिया मैंजीफेरी। यही दोनों फैलाते हैं जिसकी वजह से आपका मैंगो मालफॉर्मेशन होता है। आगे बात करते हैं, जो अपना अगला क्लास है वो है हेक्सापोडा, जिसको हम क्या बोलते हैं, इसी हेक्सापोडा को हम इंसेक्टा भी बोलते हैं। ध्यान से समझना, हेक्सापोडा को ही हम इंसेक्टा बोलते हैं और इसके अंतर्गत जितने भी जीव आते हैं उनको हम क्या बोलते हैं, इंसेक्ट बोलते हैं। इनकी बॉडी तीन पार्ट्स में डिवाइड होती है, जैसा कि मैंने अभी थोड़ी देर पहले बताया, हेड, थोरेक्स और एब्डोमेन। एक चीज़ मैं और आप लोगों को बता दूं कि ये Entomology जो मैं पढ़ा रहा हूँ, ये इस बुक में जो दिया गया है वो बहुत ही शॉर्ट फॉर्म में दिया गया है। तो अगर आप लोग एक बार Entomology पढ़ चुके हैं, केवल कंपटीशन पॉइंट ऑफ व्यू से अगर आपको पढ़ना है तो ही आपको ये अच्छे से समझ में आएगा, नहीं तो अगर आप पहली बार पढ़ रहे हैं तो बहुत हद तक ये संभव है कि हो सकता है आपको कम समझ में आए, कुछ चीज़ें ऊपर से निकल जाए। ठीक, तो इसलिए आपको एक बार फंडामेंटल थोड़ा सा मजबूत कर लेना चाहिए। Body is divided into three pair, मतलब three parts, head, thorax and abdomen. ये होता है अपना हेड, ये होता है थोरेक्स और ये होता है abdomen. Presence of single pair of antennae, इसके अंदर सिंगल पेयर ऑफ एंटेनी पाया जाता है, मतलब दो सूंड पाए जाते हैं ऐसे समझ। ठीक, Thorax carries three pair of leg, इसका जो बीच वाला पार्ट होता है थोरेक्स, यहाँ पर तीन जोड़ी पैर होते हैं, एक दो तीन, और तीन पीछे हैं, ये तीन जोड़ी पैर होते हैं। इसके बाद टू पेयर ऑफ विंग्स, जिसमें दो पेयर ऑफ विंग्स होते हैं, एक विंग्स ये है और एक विंग्स यहाँ पीछे होता है। दो पेयर विंग्स के इस साइड, दो उधर, दो विंग्स इधर दो उधर, मतलब चार विंग्स होते हैं, बोले तो दो पेयर। तीन पेयर लेग के होते हैं, दो पेयर विंग्स के होते हैं, और ये दोनों कहाँ जुड़े हुए होते हैं, दोनों ही आपका थोरेक्स वाला जो रीजन है इंसेक्ट का वहीं पर जुड़े रहते हैं। Insect is ninety seven percent of the total population of the phylum Arthropoda. जो फाइलम आर्थ्रोपोडा हम पढ़ेंगे उसमें सत्तानवे परसेंट जो पॉपुलेशन है आ, इस आर्थ्रोपोडा फाइलम की, उसमें सत्तानवे जो परसेंट पॉपुलेशन है वो किसके अंदर आता है, केवल हेक्सापोडा में ही आता है। बाकी तीन परसेंट में बाकी जो पांच आपको फाइलम बचे उन पांचों की उन पाँच छः मैंने पढ़ाया, छः में एक में तो ये सत्तानवे परसेंट ये अकेले हो गया, बाकी जो पांच बच रहे हैं उसमें अपना तीन परसेंट में वो सभी हैं, पॉपुलेशन के हिसाब से इतना ज़्यादा है। अब हम बात करते हैं इंसेक्ट कहते किसे हैं, मतलब क्या क्या करैक्टरिस्टिक्स उसके अंदर हो तो हम इसको कह सकते हैं कि हाँ ये प्रॉपर एक इंसेक्ट है। The insect has trachea arthropods in which the body is divided into head, thorax and abdomen. ये तो मैंने बता दिया। ट्रेकिया होता है इनके अंदर, जैसे हार्ट्स की जगह पर ट्रेकिया होता है, ये मैंने आपको इसका जो रक्त परिसंचरण तरह सर्कुलेटरी सिस्टम पढ़ाया था तो मैंने वहाँ पर डिटेल में बता दिया था। बेसिकली इंसेक्ट तीन पार्ट्स में होते हैं, हेड, थोरेक्स और abdomen. A single pair of antennae, एक सिंगल पेयर एंटीनी का होता है। The head bear a pair of mandibles, दो इसके अंदर मैंडिबल्स होते हैं ये, ठीक, जिनको हम जबड़ा बोलते हैं। टू पेयर ऑफ मैक्सिला होते हैं, ये दो मैक्सिली पाए जाते हैं। ये क्या करते हैं, टू पेयर्स, एक दो ये हरा हरा है और ये जो आपका ये जो मिल देखने को मिल रहा है जो हल्का सा पिंक कलर है, सॉरी कौन सा कलर है ये, बैंगनी कलर का थोड़ा सा दिख रहा है ना, वो कलर है, मुझे कलर थोड़ा याद नहीं आ रहा है। तो ये जो दो आपको मिल रहा है ये मैक्सिला होता है, ये पकड़ने का काम करता है। जैसे इंसेक्ट को पकड़े, कोई चीज़ पकड़ खाने के लिए रहता है तो उसको पहले पकड़ लेता है, और उसके बाद मैक्सिला ये जबड़े का काम करता है। और इसके बाद लेब्रम होता है। लेब्रम जो होता है अगर आप ध्यान से देखें तो लेब्रम ये ऊपरी ओंठ होता है और नीचे होता है इसके लेबियम, ये इसका निचला ओंठ होता है। ये लेबियम जो होता है ये इसका निचला ओंठ होता है। The thorax carry three pair of legs, जो थोर थोरेक्स होता है इसमें तीन पेयर लेग्स होते हैं, दो विंग्स होते हैं। The abdomen is divide of, इसका एब्डोमेन जो होता है मतलब ये नीचे वाला पार्ट, बिल्कुल पीछे वाला पार्ट, Appendages and the genital opening is stimulated near the posterior end of the body. मतलब जो इसका डाइजेस्टिव सिस्टम होता है उसका जो सबसे पोस्टीरियर एंड होता है, बोले तो जो अंतिम एंड होता है, यहाँ पर एक ओपनिंग होती है, एनस होता है, वहाँ से एक्सक्रीट करता है। जो अनडाइजेस्टेड फूड मटेरियल होता है वो वहाँ से एक्सक्रीट करता है। यही चीज़ यहाँ पर बोल रहा है। अगर हम बात करें लेब्रम की, तो ये सिंपल एक प्लेट लाइक स्ट्रक्चर होता है जिसको हम फ्रंट लिप यानी कि ऊपरी ओंठ बोलते हैं। ये फूड को कंटेन करने के लिए हेल्प करता है। मैंडिबल की अगर हम बात करें तो ये जबड़ा होता है जो कि दोनों तरफ ऐसे ऐसे इस साइड में ऐसे मूव करता है, ऐसे ऐसे मूव करेगा और ऐसे ऐसे मूव करेगा, आगे पीछे नहीं मूव करता, मतलब ऐसे दाएं बाएं। जैसे हम लोगों का जबड़ा होता है तो ऊपर नीचे मूव करता है, लेकिन ये दाएं बाएं करेगा, इधर और इधर, इधर और इधर, ठीक। फिर मैक्सिला होता है, ये मैक्सिली जो फर्स्ट पेयर होता है और उसके बाद फिर हाइपोफेरनिक्स होता है और लेब्रम होता है, ये सेकंड पेयर होता है। ये सभी चीज़ें आपको देखने को मिलती हैं एक इंसेक्ट में। इसके बाद अगर हम बात करें इंसेक्ट के अंदर एक क्वालिटी होती है, इंसेक्ट क्या करता है, अंडे देता है। इंसेक्ट जो एडल्ट रूप में होता है, जैसे आदमी क्या होता है, आदमी जब बच्चा पैदा होता है तब भी उसके अंदर हाथ पैर आँख नाक सब कुछ बिल्कुल बराबर रहता है, बस केवल साइज का अंतर रहता है। एक एडल्ट जो ह्यूमन बीइंग होता है वो थोड़ा सा बड़ा होता है और जो बच्चा पैदा होता है वो बहुत छोटा होता है, बाकी सभी चीज़ें उसके अंदर होती हैं। इस तरीके का इंसेक्ट में नहीं पाया जाता। इंसेक्ट में जब इनिशियल स्टेज होती है तो अंडा होता है, अंडे से फिर एग, लार्वा, प्यूपा, एडल्ट, ये सभी चीज़ें होती हैं। तो इसमें इन सभी चीज़ों को क्या कहते हैं, पोस्ट एम्ब्रियोनिक डेवलपमेंट, यानी कि पैदा होने के बाद, एम्ब्रियो के बाद और चीज़ें बाहर आकर, मतलब पैदा होने के बाद डेवलप होती हैं। पहले अंडा आ गया, उसके बाद फिर वो अंडा धीरे धीरे डेवलप होकर फिर एडल्ट बना। आदमियों जैसा नहीं कि माँ के पेट में ही पूरा डेवलप हो जाएगा फिर पैदा होगा, ऐसा नहीं है। इसी प्रोसेस को जो ये एम्ब्रियो जो होता है, इसी के डेवलपमेंट को, पैदा होने के बाद जो डेवलपमेंट होता है, बोले तो एग का एडल्ट में बदलने की प्रक्रिया जो होती है, एग लार्वा प्यूपा, इसी को हम क्या बोलते हैं, मेटामॉर्फोसिस बोलते हैं। The widely accepted classification of insect, insect का जो इंसेक्टा अपना ये जो ऑर्डर हम लोग पढ़ रहे हैं, इसमें क्या होता है, ये सॉरी क्लास जो पढ़ रहे हैं, इसमें क्या होता है कि उनतीस ऑर्डर होते हैं। ये जो क्लास होता है अपना, ये जो क्लास है इंसेक्टा या हेक्सापोडा, इसमें उनतीस ऑर्डर है। इसको किसने क्लासीफाई किया था, एडी इम्स ने क्लासीफाई किया था, जो कि बहुत लोग इसको मानते हैं। उनतीस ऑर्डर, उनतीस ऑर्डर में आपके जो चार ऑर्डर हैं ये होते हैं एपिटायरीगोटा के, मतलब एपिटायरीगोटा के चार ऑर्डर और पिटायरीगोटा के पच्चीस ऑर्डर, पच्चीस और चार उनतीस होते हैं। फिर इसके बाद जो पिटायरीगोटा होता है, ये पिटायरीगोटा फिर से डिवाइड किया गया है एक्सोप्टायरीगोटा और एंडोप्टायरीगोटा। ये उनतीसों ऑर्डर के नाम हम डिटेल में पढ़ेंगे और इसके थोड़े थोड़े जो क्लासिफिकेशन है, मतलब करेक्टरिस्टिक्स हैं, उसको पढ़ेंगे आगे।
और इसके बाद इसमें से जो इम्पॉर्टेंट है, उनतीस के उनतीस इम्पॉर्टेंट नहीं है एग्रीकल्चर में, जो इम्पॉर्टेंट है छः सात जो इम्पॉर्टेंट है उसके बारे में हम लोग डिटेल में पढ़ेंगे। और वही छः सात अगर आप लोगों ने अच्छे से पढ़ लिया तो ये मैं गारंटी और ये दावे के साथ कह सकता हूँ कि आप लोगों का कोई भी एंटोमोलॉजी से रिलेटेड क्वेश्चन गलत नहीं होगा जो इंसेक्ट से पूछा जाएगा, जो कि पौधों को नुकसान करने वाले इंसेक्ट पेस्ट होते हैं, उससे रिलेटेड क्वेश्चन आपसे गलत नहीं होंगे, चाहे वो फैमिली पूछी जाए, चाहे ऑर्डर पूछा जाए, चाहे करेक्टरिस्टिक्स पूछे जाएं, या कुछ भी ऐसा चीज़ पूछा जाए, या किस में लगता है ये सब पूछा जाए, साइंटिफिक नेम पूछा जाए, ये सभी चीज़ें आपको याद हो जाएंगी। ज़्यादा से ज़्यादा पचास से साठ इंसेक्ट आपको पढ़ना है, पचास से साठ इंसेक्ट आप पढ़ लीजिए, पूरा एग्रीकल्चर की एंटोमोलॉजी का निचोड़ आपको मिल जाएगा। तो आज की वीडियो में केवल इतना ही। I hope आपको वीडियो पसंद आई होगी। वीडियो पसंद आई हो तो वीडियो को लाइक करें। आप हमें फाइनेंशियली सपोर्ट भी कर सकते हैं, जो मैंने क्यू आर कोड दिया है उस क्यू आर कोड से आप मुझे फाइनेंशियली सपोर्ट कर सकते हैं आपकी इच्छा से। और जितना ही आप हमको सपोर्ट करेंगे उतना ही अच्छा कंटेंट मैं आप लोगों के लिए लाने का प्रयास करूंगा। जैसे जैसे आप मीठा देते जाएंगे वैसे वैसे मिठास बढ़ती जाएगी। मिलते हैं किसी दूसरी वीडियो में, तब तक के लिए इजाज़त दीजिए, धन्यवाद।